वक्त कानून की उल्टी गिंती सुरू हो चुकी है PIL कोट में पेंडिंग है लेकिन अभी ये मामला संसद में भी पहुँच गया है राजसभा के संसद आदरडी हरनाथ यादो जी ने इसके लिए एक प्राइवेट मेंबर बिल पेस किया है प्राइवेट जो हरनाथ यादरो जी ने वक्त पानून खतम करने के लिए बिल पेस किया उसका कांग्रेस और उनके सहयोगी दलो ने इंडी एलाइंस ने इसका जबर्दस विरोध किया बाद में ओटिंग हुई और ओटिंग के अधार पे उनका जो बिल था वो वहाँ पे पास हो गया है अभी कानून खतम नहीं हुआ है बलकि अभी ये केवल एलाव हुआ है कि हाँ उनके बिल पे चर्चा होगी अब जो ये बिल राजसभा कहा है जो ओटिंग के अधार पे बहुमत के अधार पे पास हुआ है ये जाएगा राश्टपती जी के पास राश्टपती जी उसको एप्रूब करेंगी फिर वो वापस आएगा वाइस प्रेसिडेंट के पास और फिर राजसभा में चर्चा होगी जिब राजसभा से पास हो जाएगा फिर लोग सभा में जाएगा और इस बीच अगर सरकार ने कोई बिल पेस कर दिया और सरकार ने कानून वापस ले लिया अपनी तरब से बिल पेस करके तो सवभाविक सी बात है ये कानून अपने आप खतम हो जाएगा अब तक पूरे देश में 120 PIL फाइल हो चुकी है और ये बात केंदर सरकार ने अभी कोट में एक एफिडेविट फाइल करके हमारी हमें बताया हमारी PIL पे केंदर सरकार के कानून मंत्राले ग्रिह मंत्राले को नोटिश जारी हुआ है उसी के जबाब में केंदर सरकार है पूरे देश में इसलिए हमने ये भी रिक्वेस्ट किया है केंद्र सरकार से कि आप सारी यार्चिकाओं को एक साथ क्लब करके एक साथ सुप्रिम कोट लेके आ जाइए यह संविधान अधिकार भी देता है यह संविधान में प्रोविजन भी है अटिकल 139 में कि अगर एक विश्यपर देश की अलग-अलग हाई कोट में में एकर पेंडिंग हो तो केंद्र सरकार एक application मूप करके सुप्रिम कोट से यह कह सकता है कि सभी हाई कोट की PIL को आप सुप्रिम कोट में ले लीजे और एक साथ सुनवाई कर लीजे या सुप्रिम कोट से कैंद्र सरकार यह transfer कर दीजे क्योंकि solicitor general attorney general दिल्ली में रहते हैं तो उनके लिए दिल्ली high court में जाके बहस करना असान हो जाएगा क्या करेंगे ये सरकार का अपना अधिकार है सरकार अपनी तेह करें उसकी सरकार के अपनी strategy होती है लेकिन हमने जो PIL फाइल करके कहा है कि वक्फ act जैसा कानून पूरे दुनिया में नहीं यह वक्फ act सबसे पहली बार नहरू जी ने 1954 में बनाया था और बनाया किसलिए था क्योंकि विभाजन के बाद बहुत सारे परिवार यहां से चले गए पाकिस्तान उनकी जो जमीने थी वह बहुत थी उन जमीनों को काइदे से सरकार को ले लेना चाहिए था और जब पाकिस्तान से हिंदू आए उनको उन जमीनों पर बसा देना चाहिए था क्योंकि जो पाकिस्तान से हिंदू आए जो उनकी जमीने वहां खाली पडी थी, जो भारत के Muslim गए उनको वहां बसा दिया गया पाकिस्तन सरकार ने यही काम किया कि जो लोग Hindu अपनी जमीन वहां से छोड़ के आये थे वो जो उनकी जमीने खाली पडी थी उसको सबसे पहले क्या किया कि जो भारत के मुस्लिम्स गए थे उनको बसा दिया इसके लावा जो और भी जमीने पड़ी थी उसको सरकार ने खुद ले लिया या आस पास के उस पे हॉस्पिटल बना दिया कुछ और काम कर दिया यही काम नेरूजी को करना चाहिए था कि जितने लोग यहां से गए थे पाकिस्तान उनकी सब की जमीनों को एक्वायर कर लेना चाहिए था जो लोग पाकिस्तान से हिंदू आये थे उनको उस पे बसा देना चाहिए था और जो इस्ता जमीन होती उस पे अपना हॉस्पिटल बना सकते थे इस्कूल बना सकते थे, कॉलेज बना सकते थे, इन्वेस्टी बना सकते थे, पुलिस लाइन बना सकते थे, और भी जो गावर्मेंट डिपार्टमेंट बना सकते लेकिन नहरू जी ने ये काम नहीं किया, नहरू जी ने बाकाइदा एक वक्फ बोर्ड इस्टेबलिस करा दिय वक्फ कानून बना दिया और वक्फ कानून बना कि उन सारी जमीनों को वक्फ बोड को दे दिया यह कानून इतना खतरनाक है कि आज अगर वो सुप्रिम कोट को कह दे यह सुप्रिम कोट वक्फ की बोड पर वक्फ बोड की जमीन पर बना हुआ है तो सुप्रिम कोट के रिज 1884 में और मजबूत किया ध्यान से समझिये नहरू जी ने 1954 में वक्ष कानून बनाया राजियु गांदी ने 1984 में जब उनको 400 सीट मिली उसी साल 1984 में उस कानून को और मजबूत कर दिया उसके बाद 1995 में नरसिम्बा राओ की सरकार ने जो नहरू जी का कानून था और जिसको राजियु गांदी ने मजबूत किया था उस कानून को वापस लिया और और भी खतरनाग एक नया कानून बना दिया 1995 में और 2013 में जाते जाते सुनिया जी की सरकार ने 2013 में उसको और खतरनाग बना दिया ऐसा खतरनाग कानून बनाया है कि इलापाद हाई कोड को वाख बोर्ड ने बोला यहां हमारी जमीने और इलापाद हाई कोड उस notification को challenge नहीं कर पाया वाख बोर्ड से गिर गिराता रहा कि न वकबोड नहीं माना, इलावाद हाई कोट सुप्रिम कोट आया, जहां से समझेए, इलावाद हाई कोट जो सब के मुकदमों का फैसला करता है, वो अपनी जमीन नहीं वकबोड से छुड़ा पाया, उसके लिए उसको सुप्रिम कोट तकाना पड़ा, ये कानून है कांग्रेस का, जो सबसे पहले नहरूजी ने बनाया, राजियू गाधिन उसको और मजबूत किया, नरसिम भाराओ ने उसको और मजबूत कर दिया, और बाद में मनमोहन सीन और मजबूत किया, ये कानून इतना खतरनाक है, कि जो बड़े लोग है, पैसे वाले लोग है, उनको नोटि वापिस लेंगे यानि उनसे वसूली करता है लेकिन जो गरीब हैं सिद्यूल कास्ट हैं सिद्यूल ट्राइब हैं आदिवासी हैं उनको नोटिस भेज के कहता है कि अगर तुम कि इसलाम कबूल कर लोगे तब तुम्हारी जमीन वाफ तुम्हारे पास रहेगी और नहीं तो आदिवासी है उन्होंने जबूआ की लोकल कोट को भी कभी नहीं देखा बोपाल तो देखना उनके लिए असंभव है अब जबूआ में वकबोड एक नोटिस भेजता है और कहता यह जमीन वक्त की है अदिवासियों से कहता इसका जबाब देने तुम भोपाल आओ अरे ज मुजफर नगर लखनव से 6 किलो मीटर दूर है मेरत मुजफर नगर की जमीन पर वकबोड कभजा करता है उसके लिए मेरत मुजफर नगर वालों को लखनव जाना पड़ता है क्योंकि लोकल कोट में उस नोटिस को चैलिंजी नहीं कर सकते अच्छा अगर किसी की का मैदान है उसको जब वकबोड कभजा कर लेता है उसके खिलाब तो कोई नहीं लड़ता लेखपाल पटवारी के पास कहां इतना टाइम है और कहां इतना उनके पास पैसा है सरकारी अधिकारी के पास तसिलदार के पास कलेक्टर की जाके उससे 6 किलोमीटर दूर 6 किलोमी के पास नहीं है हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा भौसंख्यक रहते हिंदु हिंदूों के पास लाखो मंदिर है लेकिन जीतनी जमीन मंदिरों के पास नहीं है उससे जादा जमीन वकबोड के पास मैं सरकार से निवेदन करता हूँ ततकाल इस नहरू के महापाप को राजियु गाधी के महापाप को नरसिंभाराओ के महापाप को और मनमोहन सिंग के महापाप को इसको वापस करिए इसको खतम करिए इस महापाप का अंत कर और जो जमीने वकबोर के पास है 12 लाख एकड़ के असपास इन जमीनों को एक्वायर करिए वहाँ पे स्कूल बनाईए कॉलेज बनाईए इंजिनिंग कॉलेज बनाईए मेडिकल कॉलेज बनाईए ला कॉलेज बनाईए पुलिस लाइन बनाईए जो करना है करिए वहाँ से जो पाकिस्तान से विस्थापित आये हैं उनको बसाईए जो कुछ करना है करिए लेकिन इस कानून को खतम करिए मैं धन्यवाद दूँगा पुरनात यादो जी को जिनोंने साहस दिखाया है मैं देश के सभी सांसुदों से कहता हूँ सभी सांसुदों से वो किसी भी पार्टी के हैं सबसे हाँ जोड के निवेदन करता हूँ वक्फ बोर्ड के खिलाफ वक्फ एट के खिलाफ आवाज उठाईए नहीं तो याद रखिए 20 से 25 साल के बाद आप ही के बच्चे आप से सवाल पूछेंगे कि आप पार्लियामेंट में रहके क्या किये आपने वक्फ कानून के खिलाफ आवाज क्यों नहीं उठाया